असलाम अलेकूम आज में ब्लूबरी मफिन्स जिसके लिए हम एक कप चिनी डालेंगे बोल में दो अंडे डालेंगे और दोरों चीजों को विस्क करेंगे चिनी और अंडे अच्छी तरह विस्क हो गए हैं अब हम इसमें थर्ट कप तेल डालेंगे और हाफ टेम स्पून विनिला एक्स्ट्राक्ट इसमें हाफ टी समक डालेंगे सब चीज़े को अच्छी तरह विस्क कर लेंगे इसमें हाफ कब दूर डालेंगे इसको भी अच्छी तरह विस्क कर लेंगे अच्छी तरह विस्क हो गया है अब हम इसमें दो कप और परस फ्लावर डालेंगे चांद के डालेंगे एक कप पले डालेंगे फिर दूसरा डालेंगे इसको मिक्स कर लेंगे अब दूसरा कफ डालेंगे अब दो टी स्पून बिकिंग पोडर डालेंगे इसको भी साथ चाल देंगे और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे बाचर हमारा अच्छी तरह मिक्स हो गया अब हम इसमें 200 ग्राम फ्रेश ब्लूबरीज डालेंगे अगर आपके पास फ्रेश नहों तो आप फ्रोजन भी यूज़ कर सकते हैं इनको अच्छी तरह फोल्ड कर लेंगे अच्छी तरह तरह में अच्छी तरह तरह होगे हमने कब कर लिए मुफिन कब को ग्रीज कर लिये अब हम इसमें बाडल डालेंगے मैंने अवन को 180 डिग्री पर प्री हीट कर लिया सब कप को फिल करके फिर मैं बताऊंगी मुफिन कप को हमने फिल कर लिया अब हम इंको अविन में डालेंगे मुफिन कप को फिल कर लिया माशालला 25 मिन में हमारे मफिन त्यार होगी है अब इंको कूल होने के लिए रख देंगे माशालला बहुत ही मज़िके और बहुत ही लजीज मफिन त्यार होगी है अब हम सर्फ करेंगे और इंजोई करेंगे आप पी रस्पी ज़रूर ट्राइ करें और कोविन बुक्स में पताएं आपके रस्पी कैसी लगी मुझे दें अजाज़त अल्लहाफ़ेश